क्ला सो है लो लों गाइक कैसे हैं आप सब तो गाइथ आश्रत आँगा सबęd तो गाइश अज़का वीडियो गें डार आप AWC粉् Dec to मेरे को लग रहा है यह वाला वीडियो आप सभी के लिए इतना जादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है कि बात ही मत करो तो किसे आज किस वाले वीडियो के बिसिकली मैं बता देता हूँ अपन लोग क्या घंड़ा तो फिर गाइस सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ अगर चैनल को सब्सक्राइब ने क्या हो तो कर देना भाई अपने भाई की चैनल समझके कर देना और गाइस वीडियो को तो आप लाइक और शेर करें देता है तो कहने की बात ने इंस्टाग्राम पर थोड़े फॉलोवर हो गेरा बढ़ा हो यार थोड़े यार मेरे लग ओवेंसटाग्राम के उपर करने वालो भाईस जो मेरा रीडियूम कोड़ उपर लिंक कोई भी सब्सक्राइबर को दूंगा, ठैकि तो अगर आपको रीडियूम कोड चाहिए ना तो फट न भाइस जाके इंस्टाग्राम पर फॉलोवर ठीकि आइस तो लिंक दिस्क् एक पर्मानेंट स्कॉर्ट ठीक है जाता है तो इस अपना को सच करने के लिए मैंने सूचा कि एक वीडियो बना लें मेरी ओडियंस के लिए तो ताकि आप भी कुछ अच्छा जान लो और मेरे को थोड़ा मोटिवेशन बिल जाए ठीक है तो फिर गाइस मैं आपको कुछ अमलब के ऐसी टिप्स देने वालो और ट्रिक्स देने वालो और कुछ एजसे एक्जांपल दूंगा जिसे आप समझ जाओगे कि एक पर्मानेट स्कॉर्ड कैसे बनाते हैं तो गाइस वीडियो को मलब कि मैं पॉइंट वाइस बताने वालो ह जब आपको भाई पांच प्लेयर कासे होंगे जब खेलत चाहरी तो गैस प्लेयर होता है ठीक वाइस किसी मलब कि एक प्लेयर के आप में दर्द आ गया या कोई भी गैस एक स्करा करन हो जाये तो गैस इसके लिए एक प्लेयर हमिशा की तरह आप एक्स्ट्रा में लेना ही अगर आपकी squad बन जाए तो guys महलब की एक player आपको extra लेना है तब आपकी पांच की team बन जाएगी ठीक है guys पांच की team से आपको बहुत जादा फायदा रहेगा एक player चाहे तो break लेकि दूसरा player आ सकता है guys जैसी आपकी इच्छा ठीक है guys फिर आप अपने हिसाब से खरना तो guys आपको पांच player लेने है एक squad के अंदर चार खेलेंगे ठीक है इस तो बताते तो कि guys अपनको कैसे कैसे player चाहिए मुलब की guys rusher कितने sniper कितने तो guys मैं आपको sniper बता तो जैसा कि guys TG के अंदर पहले थे अब तो शाहिए से काई ओग जी या पता है इस कौन सी team के अंदर चल गए हमारे पहाडी भाई तो guys उनका gameplay जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पार है कि sniper कितना ही OP सा long range के अंदर cover दे पाता है एक team को तो guys इसके लिए हर एक team पूरा long range से cover देता है आप लोगों को बता देता है कि यहां से बंदा आ रहा है यहां से देख के चलो ठीके guys यह सब पताता है sniper उसके बाद guys एक दो बंदे आता है guys हमारे rusher 2 guys मैं आपको बताता है दो बंदे में से एक होता है rusher और दूसरा होता है rusher का support में आपको आपको बताता है bạn इस पता बंदा बना बंदा बचाई नगा का रशर श्चाल वह फिलों वरट धाला है चाहिए उसको एक दम ही … सबादा है सबस्तल问 कर दो, में रखते हुए सोचना पड़ेगा कि अब क्या करना आप क्या करना यहां से बंदा आ रहे हैं वही मलब की रशर होता है अगर दोनों रशर नौक हो जाए तो गई जो लीडर और गई अगर एक्स्ट्रा प्लेयर होता है वही जाके उनको रिवाइब वगरा देता है ठीकी व वह काम उनका होता है जैसे कि आप स्पोर्ट के अनल देखते हो एक बंदा एकदम शांत बैठा रहते हैं एक स्नाइपिंग करता है और एक रश करता है फिर दूसरा रश करता है तो यह तो था हमारे पहला पॉइंट कि अपन को कितने बंदे लेने के तो पांच बंदे और प्लेंगे प्लेंगे ठीकिए और गईस हमें कि मलब के कितने रश कितने स्नाइपर बढ़ते हमारे सेकंद पॉइंट की तरफ तो फिर जो सेकंद पॉइंट है वह मैंने भी मेरी स्कॉर्ड बनाते हैं बहुत जादा मेंटेन करके रखा था कि हमें स्कॉर्ड के अंदर बंदे कैसे लाई तो फिर गाइस सबसे बेसिकली तो मलब की गिल्ड का तरिका है आप एक अच्छी सी गिल्ड चुल लो ठीकिए मैं नेक्ष्ट वीडियो गिल्ड का लाने वाला हो कि आप मेरी गिल्ड में आजा तो मेरी गिल्ड में दो स्कॉर्ड तो बनी हुए और एक मेरी और एक मेरी दोस्त के जिसका नाम जर्श भाई है ठीकिए तो उसकी गिल्ड में भी आप जा सकते हो और मेरी गिल्ड में भी तो वहाँ पर आपको दो स्कॉर्ड है, दोनों में से कोई भी एक स्कॉर्ड के अंदर, अपनी केड़ी बगएरा देखे, इस नॉर्मली आ जाना है ठीक है, इस लेवल, गिल्ड के अंदर ठीक है, तो ये तो था हमारे एक बेसिक आइडिया कि हम कैसे जाए गिल्ड के अंदर है, ठीक है गिल्ड से हम कैसे करें, मलब की हम गिल्ड से कैसे स्कॉर्ड बना ठीक है तो ये था हमारा 2nd idea बढ़ता है, हमारे 3rd idea की तरफ, तो फिर घ्रता हूं मैं मेरी 3rd tip की तरफ तो में इस के अंदर आता है, मलब की गिल्ड का तो ग। फरस्ट प्रो बना आ जाना आपको उससे एकदम अच्छे से बात करने हैं और आपको उसको डायमन का लालत नहीं देना है अगर आपकी स्कॉर्ड में नहीं आएगा तो आपको क्या कर देना है बेसिकली मैं बताता हूं उसको कहना है कि भाई मेरे पास ए गिल्ड है अगला वीडिव उसके अपर ग्युल्ड के अंधर को उला कि अच्छे से बात करो और आप स्कॉर्ड बना दो ऊसके साथ तो अगर आप दो बंदो पिसुट बनाओ नो ऑटमाटिक लिए अगर दो बनाओ ना गूसी दो ऑली तो भी वीडियो के अंदर तो आच इतना ही ता च कुछ आपको बता है और तो गई मेने बता है कि कैसे कैसे हम स्कॉड परमानन इस क्वारड बना सकते हैं ठीक है तो आज की सोले वीडियो के इतना ही तहां मिलते हैं अगले वीडियो के लिए तब तक के लिए जै हंवान जै गुंसा हम झाल झाल